जहें दोस्तों स्वागत अब सभी का वर्ड अपडेट्स में मैं हूँ शेचांक लेकराई दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इंडिया मैनमार थाइलेंड अठाइस सो किलूमीटर का जो हाइवे है उसके बारे में बात करने वाले है ये काफी अवेटेड प्रोजेक्ट है भारत के जो पूरु प्रधानमंत्री रहे श्री अटरवेहली बाचवे उन्होंने इस आईवे का जो है सपना देखा था कि इंडिया से मैनमार जो है हम बाइरोड और थाइलेंड तक जो है हम बाइरोड जा सकते है इस हाईवे से इंडिया थाइलेंड के बीच में जो ट्रेड है उसको भी यहाँ पर और डेवलप किया जाएगा इसके साथ साथ इसका एक मेजर बेनिफिट मैनमार को होगा और जो हमारे नौर्थ इस्टन स्टेट्स हैं उनको भी काफी जादा बेनिफिट जो है होने वाल के एक्सप्रेस भी हमको देखने को मिलते हैं और यह जो है टोटली कंट्रोल्ड एक्सेस हाईवेस है इनमें प्रॉपर एंट्रेंस प्रॉपर एक्जेट्स जो है आपको देखने को मिलेंगे इन एक्सप्रेस भी को बहुत ही हाईटेक टेक्नलोजी से जो है डेवलप किया और इन में maximum speed आपको 120 km पर आर की जो है देखने को मिलेगी दोस्तों लेकिन सिर्फ national level पे ही नहीं इंडिया international level पे भी बहुत सारे highways को जो है डेवलप कर रहा है डिसेंटल एक article पब्लेश हुआ जहां पे Modi government को thanks रिया गया और यहां पे यह बताया गया कि Kolkata से Bangkok तक बहुत ही जल्ब हमको एक smooth drive देखने को मिलेगी याने की by road तक जो है आप Bangkok यहां पर जा सकते हो इंडिया से इसके अलावा आप मैनमार भी जो है जा सकते हो 2002 में जब इंडिया मैनमार थाइलेंड की ministerial level की meeting होई थी तब इस पर जो है यहां पर चर्चा करे गई थी कि हमको जो है इस तरीके से एक highway को जो है डेवलप करना चाहिए लेकिन दोस्तों उसके बाद जब सरकार यहां पर बदल गई तो UPA की जो सरकार है उसने जो है कुछ ज़ादा यहां पर काम नहीं किया Congress की सरकार में भी अगर आप दिखोगे तो उतना काम आपको जो है देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि उनका यहां पर यहां पर यहां पर आती है तो उसके बाद इस पे जो है काम हो जाता है अगर हम इस पूरे highway की læंद को देखें तो यह 800 km का हाईवे है इसको बे ओ बेंगॉल इनिशेटिफ फॉर मल्टी सर्क्रट टेक्निकल एंग्रिक्टॉमिक कॉपरेशन याने की विम्स्चेक का ये एक प्रोजेक्ट है जिससे हम मल्टी लेटरल जो ट्रेड है उसको यहां पर बूस्ट कर पाएं दोस्तों इंडिया इसके अलावा एसियन ट्राइलिटरल हाईवे भी जो है इसको कहा जा रहा है ये अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है इसमें भारत में मोरे जोकी मनीपूर थाइलेंड मैसोत मैनमार होते हुए आप जो है यहां पर पहुँच सकते हूँ इसमें नौर्थीसन राज्य का भी आप आपको बहुत जादा योगदान देखने को मिलेगा याने की कोलकाजा सी तो यहां पर शुरू होगा ही इसके साथ साथ जो हमारे इंपॉर्टेंट शेहर है नौर्थीस्ट के उनको भी जो है ये कनेक्ट करता हुआ मैनमार जाएगा और मैनमार से जो है आप यहां पर इसका फुल फॉर्म है ये एक इंटरनेशल ओर्गनाइडिशन है और इसमें आपको साथ साथ एशियन कंट्रीज जो है देखने को मिलेगे जो की 1.73 बिलियन पीपल्स यहां पर रहते हैं अगर आप कंबाइंट एकनॉमी देखोगे इन साथ देशों की तो आपको इसके मेंबर देखने को मिलेंगे अगर आप एक चीज समझोगे तो इससे हमारी कनेक्टिविटी जो है बहुत साथ यहां पर बढ़ जाएगी हम इसली एकसेसिबल होंगे हम थाइलेंट तक अपना समान यहां पर पहुँचा सकते हैं इसके अलावा जो बिसनेस मैन हैं कुछ कंपनी जो हैं लोगभी वहां जाके काम कर सकते हैं और सबसे इंपोर्टन बात है कि टाइम कंजूमिंग होगा अगर हम इस पूरे हाइवे की बात करें तो इस हाइवे में सबसे जादा जो पार्ट है आपको भारत में देखने को मि रिपोर्ट्स तो यहां पर यह बताती है कि भारत में जो हाइवे का काम है वो काफी हद तक हो चुका है लेकिन मैनमार में यह काम जो है पेंटिंग है थाइलेंड में भी काफी हद तक जो हाइवेज है उन पर जो है काम पहले यहां पर हो चुका है दोस्तों अगर हम इसके ब बहुत जदा इंप्रूव होंगे दोस्तों इंडिया थाइलेंड का ट्रेड अगर आप देखोंगे तो काफी अच्छा ट्रेड आपको देखने को मिलेगा और इसके बाद हम जो है ट्रक्स के थूरू जो है अपना समान यहां पर पहुंचा सकते हैं और थाइलेंड से जो समा जो है और दूसरे देशों में भी यहां पर पहुंचा सकता है दोस्ते एक तरफ हम देखें तो हमारे पास Arabian is Arabian see से हम दूसरी तरफ जो है यहां पे बिजनेस करते हैं यानि कि जो west side है हम उस तरफ जो है अपना समान यहां पर पहुचा सकते हैं Middle East की तरफ जो है यहां पर पहुचा सकते हैं और वहां से वो जो समान है वो यॉरप तक जो है पहुच सकता है लेकिन दोस्तों अगर हमको कुछ समान जो है कहीं और भी भेजना हो यानि की eastern countries में यहां पर भेजना हो तो हम जो है Thailand की थुरू यहां पर भेज सकते हैं दोस्तों अगर transportation अगर आप देखोगे तो Thailand तक जो है उतनी connectivity पहले यहां पर नहीं थी अभी अगर आप देखोगे तो जब यह highway यहां पर बन जाएगा तो इससे एक major connectivity जो है हमको मिलेगी इसके साथ सा जो और भी देश हैं वहां तक हम बिलकुल अपना वैपार कर सकते हैं इन future यह जो highway है एक major productivity जो है provide करने वाला है इससे इंडिया को मैनमार को Thailand को बहुत ज़दा benefit होगा इसके अलाव इन future विमस्टेक के जो देश हैं उनको भी काफी ज़दा benefit जो है होने वाला है और दोस्तों सिर्फ यही नहीं भारत अपने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पर already यहां पर काम कर रहा है आप Mumbai नागपुर एक्सप्रेस भी देखो दिल्ली Mumbai एक्सप्रेस भी देखो इन पर भी जो है सरकार बहुत जोरो सोरो से काम कर रही है इसके साथ जो मारे रोडल ट्रांस्पोर्ट के मिनिस्टर इन दिन गड़करी वो तो यहां पर बहुत सारे हाइवेस को जो है डेवलप करने के विजन लेके चल रहे है तो इन फ्यूचर इंडिया को बहुत ज़्यादा benefit होने वाला है